पुटिन है दूसरी तरफ नेटो है और अब बीच में वर्ल्ड वॉर के साथ परमाणू धमाके का खत्रा सताने लगा है और इस वक्त यॉरप में युक्रेन के बाद लंदन दुनिया के नक्षे पर वो जगा बन गई है जहां परमाणू धमाके का सबसे बड़ा एपिसेंटर बनने का डर सताने लगा है नेटो खौफ में है क्योंकि आशंका है कि लंदन इस वक्त पुतिन का टार्गेट नमबर वन बन चुका है अगर परमाणू बम लंदन पर गिरा तो बिटेन की राजधानी का क्या हाल होगा लंदन के सेंटर में बम गिरने से तीन किलो मिटर बड़ा आग का गोला सब कुछ जला कर राक कर देगा रूस ने अगर लंदन पर मिसाल दागी तो दावा किया गया है कि ये सिर्फ तीन मिनट के अंदर लंदन को दुनिया के नक्षे से मिटा देगी लंदन पर परमानू हमला हुआ तो बिटेन की संसद धूल में तबदील हो जाएगी यहां प्रधान मंतरी का निवास सब कुछ खत्म हो जाएगा बकिंगम पैलेस से लेकर लंदन का इतिहासिक पुल जब सब डह जाएगा इस हमले में 4 लाक से ज्यादा लोग फौरन मारे जाएगे जबकि 9 लाक की आबादी बुरी तरह जखमी हो जाएगी यानि उसके तीसरी डिगरी के जलने वाले जखम होंगे इन में से भी ज्यादा तर लोगों की कुछ देर बाद मौत हो जाएगी लंदन पर सबसे बड़ा खत्रा क्यों अंडरा रहा है इसे समझने के लिए आपको युकरेन ले चलते हैं युकरेन के दूसरे सबसे बड़े शहर खारकीव में ये आग बता रही है कि पुतिन का खुस्सा पूरे युकरेन को जलाना चाहता है यहाँ पुतिन के हमले के बाद रेस्क्यू आपरेशन जारी है एक-एक जान को बचाने की कोशिश शल रही है हमला इतना खतरनाक था कि जलनस्की के हाथ से युद्ध निकल चुका है ये बात बार-बार साबित हो रही है उनका एक-एक डिफेंस सिस्टम दम तोड़ता हुआ नजर आ रहा है जलनस्की का दावा है कि पुतिन ने 24 घंटों के अंदर 128 गाइड़ बं से तबाही मचाई है यानि हर घंटे पुतिन पांच से ज्यादा बं यूक्रेन पर फोड रहे है और ये हमले ज्यादतर खारकीव, सूमे और डोनेस्क में किये जा रहे है इस हमले में 30 लोग जखमी हुए हैं जिन में से 3 बच्चे भी है बताया जा रहा है कि रूस का एक गाइड़ बं खारकीव के आस्मान को चीरते हुए इस बिल्डिंग पर आगिरा ये बात तो जेलन्सकी भी पूछ रहे हैं कि उन्हें किस बात की सजा दी जा रही है जबकि युद्ध से तबाही का मनजर रोज खौफनाक होता जा रहा है रूस और युक्रेन दोनों अब एक दूसरे की बहुमनजला इमारतों को टार्गेट कर रहे हैं युद बहुत ही भानक दोर में पहुच गया है लेकिन बॉर्डर के पार रूस में क्या हुआ है जिसने पुतिन को कड़े फैसले लेने पर मजबूर कर दिया है देखिए बेलगरत के ये वीडियो इन धमाकों ने जेलिंस्की का अजेंडा साफ कर दिया है रूस के अंदर ऐसे खतरनाक हमलों को देख कर पुतिन बहुत बेचैन है जब कि जेलिंस्की ने पुतिन को रोखने के लिए फिर से अपनी पुरानी दिमांड पेश की है इपर दिमांड उन्हांड दिमांड ने पुरानी दिमांड पीजा जेलिंस्की कीज इस दिमांड का सबसे बड़ा जवाब वश्शंटन डीСी से नहीं बलकि लंदन से आया है, यानि बिटेन से बिटेन के विदेश मंत्री ने कहा है कि वो उक्रेन को लंबी दूरी के मिसाइल देने पर विचार कर रहा है यानि ऐसी मिसाइल जो रूस के अंदर हमला कर सकती है अच्री कार यक्रोपने हम खजाओए पर दीन ए इस्थी चर्या काहिणज मिसाइ förhington को लाओ्स हमीझ ब viele उत्प कारा मिसाओ sneakलें, स्थम्टक्रा हमीझा एंग पर उनाओोतWhat घशों in getting through the winter and repelling some of the worst action and aggression that we've seen from Putin in recent times. Britain, now, is to take risk against Russia. He wants to take a risk, which is the decision that Putin has given to it before. And he has announced that the decision on the world. It is a direct participation. And this, of course, will change the reality of the conflict itself, the nature of the conflict. This will mean that the NATO countries, the USA, the European countries, are fighting with Russia. And if it is so, in terms of changing the reality of the conflict, we will take the correct decisions, based on those threats, which will come to us. The question is, can Putin will launch his most dangerous missiles? These are the missiles, which may become active. The terrorists are the decisions Iran is the reality and the Russians, you are the self-adoption. The Russians and the Russians will avoid it. We are going to have the Russians. The Russians will see. The Russians will the Russians to me. It will be the Russians on our planet. The Russians will see the Russians. उक्रेन को लंबी दूरी के हत्यार दे कर अब नेटो रूस के खिलाफ सीधी लड़ाई लड़ना चाहता है उक्रेंट लड़ना चाहता है उरूस के लगातार हमलों के बीच जेलन्सकी की लाचारी, नेटो की मजबूरी और पुतिन पर लग रहे इल्जाम और नेटो पर बड़े हमले की तैयारी वाली बातें इन सब को समझाने के लिए आपको दिखाते हैं पुतिन का परमानूत तैकाना जिसमें मोबाइल लॉंचर वाली सकिंदर मिसाइल है जिसकी रेंज 500 किलोमीटर है बहुत ही घातक मिसाइल है ये पंडुबी से दागी जाने वाली बुलावा मिसाइल रेंज 8000 किलोमीटर से भी ज्यादा RS-36 साटन जिसे पुतिन का शैतान भी कहते हैं रेंज सबसे ज्यादा 16000 किलोमीटर RS-28 सरमत इसकी रेंज 10,000 किलोमीटर से भी ज्यादा है पुतिन की सबसे बड़ी गेम चेंजर मिसाइल है RS-24 जंगल में चुपते हुए आगे बढ़ता हुआ ये ट्रक ही इसका लॉंचर है पुतिन कई बार इसकी टेस्ट लॉंचिंग दिखा चुके है अब डर है कि उकरेन यूद के दोरान इसका असली प्राक्टिकल भी देखने को न मिल जाए पूरी दुन्या बस इसी डर से घवराई हुई है RS-24 यास की रेंज 11,000 किलोमीटर से भी ज्यादा है ये पुतिन की सबसे आधुनिक लैंड बेस्ट मिसाइल है वही पुरानी UR-100 स्टेलेटो अब भी भरोसे मन्द मिसाइल है रेंज 10,000 किलोमीटर से ज्यादा है ऐसे में सबसे बड़ा सवाल है कि अगर न्यूकलियर बम वाला हमला हुआ तो लंदन कैसे बचेगा मुद्दा बहुत बड़ा है वर्ल्ड वॉर का खत्रा है हाला कि जेलिंस्की को फिक्र अपने खारकीव की है सुमे की है और दोनेश की है जब कि वो खुद अपनी कैपितल कीव में बैठे है कजन तकी रोसीश्की उदार, कजन प्रोयब रोसीश्कों गरोर, यक सьогодні, проти Харкова, проти нашої Сумщини, проти нашої Донеччини, все це доводить, що далекобійність має бути і має бути достатньо Ми очікуємо відповідних рішень पर दुसीश्की, ब्रेका, प्रांट, नीमेच्च, इताली, उसीश्की, खुद भी तक अमेरीकाने नजरानाज की है, लेकिन बिटेन की विदेशमंत्री का बयान जाहिर करता है, कि नेटो पुदेन की धंकी को गंभीरता से नहीं ले रहा पुतिन के गुस्चे का मतलब क्या है? क्या होगा अगर परमानू बटन दबा और नूकलियर हमला हुआ? पुतिन के टार्गेट पर दुनिया के कौन-कौन से शहर होंगे? नुई यॉर्क, पैरिस, वाशिंटन डीसी, लंदन, बरलिन, शिकागो, केलिफोनिया, लॉस आंजिलिस ये नाम इसलिए क्योंकि पुतिन की रेंज इन शेहरों तक है और अगर नेटो और अमेरिका ने उनके साथ न्यूक्लियर युद्ध शुरू किया तो पुतिन इन सभी शेहरों को धूल में मिला देंगे अगर इन शेहरों पर बम गिरा तो क्या होगा? पुतिन का घुस्सा जला कर राक कर देगा ये बात तो बाइडन भी जानते है फ्रांस के इमानियूल मैक्रो भी जानते है जर्मनी के उलाव शॉल्ज भी जानते है और बिटेन के पी-म केर्स्टार्मर भी पुतिन के घुस्से से वाकिफ है पुतिन की नुकलियर कमांड इस वक्त पूरी तरहां से आक्टिव है वो अपने तमाम खतरनाक नुकलियर हत्यारों और उनके डिलिवरी सिस्टम को पूरी तरहां पर रख चुके हैं पुतिन के मिसाल के टार्गेट पर नेटो का हर बड़ा शहर है और इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि पुतिन की धमकी को हलके में लेने की गलती वर्ल्ड वार को दावत कही जाएगी इसलिए युद को लेकर पूरी दुनिया में जो अंगारे देखने को मिल रहे हैं उसमें युकरेन का अंगारा घाजा से भी खतरनाक है क्योंकि इस जंग में बार बार बताया जा रहा है कि रूस के परमानु हत्यार लगातार अक्टिव बने हुए हैं